Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. A very warm welcome to all of you. आज हम लोग मतलब आज के इस क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं चैप्टर 16 और हमारा चैप्टर का नाम है garbage in garbage out और ये हमारा class 6 का NCERT science है। और हमने बेसिकली ऑलमोस्ट मतलब बहुत सारे चैप्टर्स कवर हो चुके हैं, मतलब तो मतलब कुछ एक दो चैप्टर्स बचे हैं तो उसको भी हम लोग कवर करेंगे और उन्हीं में से एक है हमारा garbage in and garbage out. So I hope कि आप लोग को पसंद आएगा ये वीडियो। और बाकी मैंने बहुत सारे वीडियोस पोस्ट कर रखे हैं NCERT best, तो आप लोग जाके ज़रूर देख सकते हैं, आप लोग के लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियोस हैं। So let's start without any wasting our time and this is the part 1 video. So let's start. तो इसमें garbage in and garbage out, ठीक है, चैप्टर का नाम है। We throw out so much rubbish or garbage every day from our homes, schools, shops and offices. अब हम लोग यहाँ पे क्या मतलब we throw, हम लोग थ्रो करते हैं क्या चीज़ को, आउट सो मच रबिश, मतलब जितना भी रबिश हो गया, गार्बेज हो गया एवरी डे, मतलब या फिर होम्स से हो गया, स्कूल्स में हो गया, शॉप्स में हो गया या फिर ऑफिस में हो गया, हम लोग जितने भी कचड़े होते हैं उसको हम लोग थ्रो कर देते हैं। The grains, pulses, example में देख लीजिए, जैसे कि ग्रेन्स हो गया, पल्सेस हो गए, बिस्किट्स हो गए, मिल्क्स हो गए और oil purchased in shop are packed in plastic bags और टिन्स। अब जो जैसे कि ग्रेन हो गया, ठीक है, या फिर पल्सेस हो गए, तो ये सब मतलब बिस्कुट वगैरह, मिल्क वगैरह, तो ये सब क्या होता है, ये सब पैक्ड होते हैं, ठीक है, या फिर प्लास्टिक से या फिर टीन से। Okay, so all this wrapping material go out as garbage. अब यहाँ पे जितना भी वैपर किया गया रहता है, ठीक है, मटेरियल को, तो वो सब बाहर चला जाता है। अब आप लोग जो भी प्लास्टिक्स वगैरह है तो बाहर ही ना फेंकते हैं, right. We sometimes buy things that are rarely used and often thrown into the garbage. अब यहाँ पे क्या है कि we sometime buy things, मतलब हम लोग कुछ भी कुछ खरीदते हैं that are rarely use, जो यूज हो जाता है, तो हम लोग उसको भी क्या करते हैं, थ्रो कर देते हैं कुछ दिन बाद इनटू the garbage में। नेक्स्ट है यहाँ पे we generate too much garbage in our day to day activities. और हम लोग मतलब बहुत ज़्यादा जनरेट कर देते हैं गार्बेजेस को, right, day to day activities में, मतलब बहुत सारे एक्टिविटीज़ हम लोग करते हैं तो उसमें गार्बेज का मतलब आउटकम हो ही जाता है और फिर उसको हम लोग क्या कर देते हैं, जनरेट कर देते हैं, राइट। मतलब बहुत सारा garbage daily to day life में, मतलब लाइफ में हम लोग थ्रो कर देते हैं, right. We often throw groundnut shells on public places. अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि मतलब ग्राउंडनट सेल्स हो गए तो उसको भी पब्लिक प्लेसेस में देखने को मिलता है, इन बसेस और trains. After eating the nuts we throw away the ticket when we get off a bus. अब हम लोग tickets को भी फेंक देते हैं, right. A child might go on sharpening pencil just for fun. और जो मतलब छोटे छोटे बच्चे हैं तो वो पेंसिल को ऐसे ही शार्प करते रहते हैं एज अ फन, ठीक है। मतलब आप लोग ने देखा ही होगा कि बहुत बच्चे बिना मतलब का शार्प करते जाएंगे और पेंसिल को छोटे करते जाएंगे, ठीक है।
मतलब उनको मज़ा आता है, ठीक है। If we make mistakes or spill ink in our notebook, we tear off the sheet and throw it away. अगर हम लोग से कोई हम लोग नोटबुक पे लिखते हैं, अगर कोई हमें मिस्टेक हो गया, राइट, तो हम लोग पेज को फाड़ के ऐसे थ्रो it कर देते हैं away, okay. And we also throw away many domestic wastage as such as broken toys, old clothes, shoes and slippers. अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि हम लोग बहुत सारे डोमेस्टिक वेस्टेज को भी हम लोग क्या कर देते हैं, थ्रो अवे कर देते हैं। जैसे कि ब्रोकन टॉयज़ हो गया, अगर कोई खिलौना टूट जाता है तो हम लोग उसको भी थ्रो कर देते हैं, या फिर कोई ओल्ड कपड़ा हो गया, राइट, शूज़ हो गया, या फिर स्लीपर्स हो गया, तो उसको भी हम लोग ऐसे मतलब फेंक देते हैं, थ्रो कर देते हैं, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पे what if the garbage is not removed from our home and surroundings. अब यहाँ पे ये बात आता है कि मतलब ऐसा मतलब क्या होगा, राइट, अगर हम लोग गार्बेज को राइट मतलब रिमूव्ड ना करें हमारे घर से या फिर हमारे आसपास के सराउंडिंग से। How do you think this will harm us? तो आप लोग मतलब कैसे थिंक करोगे कि क्या ये सच में हार्मफुल रहेगा हमारे लिए। When सफाई कर्मचारी take the garbage from the bins, where does the garbage go and what happen to it? अब जैसे कि कचरा हम लोग कैसे कि फेंक देते हैं, राइट, तो जो कचरा उठाने वाले आते हैं जैसे कि सफाई कर्मचारी हो गए, ठीक है, तो वो लोग आखिर इस गार्बेज को लेके कहाँ जाते हैं फ्रॉम the बिन से, ठीक है, मतलब आखिर इस गार्बेज का होता क्या है। Is it possible for all of this garbage to be changed into something that will not harm us? अब यहाँ पे ये है कि क्या ये पॉसिबल है कि गार्बेज को चेंज कर देना कुछ में, राइट, कि हमारे लिए हार्मफुल ना हो, क्या ऐसा हो सकता है? Can we contribute towards this in any way? We will look for answer to this questions in this chapter. और इस चैप्टर में हमें इसी का आंसर मिलने वाला है और इसी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। I hope कि आप लोग को यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, ओके। बाकी जो भी टॉपिक आप लोग को क्लियर नहीं होता है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, I will मतलब मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी और मतलब क्या डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूँगी, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पे children from Paheli and Bujju school did a project. अब यहाँ पे फिर से पहेली और बुज्जू की बात आ जाती है, उसके पहले हम लोग एक ये ऊपर में देख देते हैं, मतलब देख लेते हैं, और स्टेप टूवर्ड्स क्लीननेस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, स्वच्छ भारत, तो ये एक अभियान चला था, right. The prime minister of India launched, इसको प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया था। The aim of this mission is to create an open defecation free India by 2 October 2019, okay. So इस ये स्वच्छ भारत अभियान है, ठीक है, और इसका एम यही था to create an open defecation free India by 2 October 2019, okay. Next हमारा यहाँ पे है children from Paheli and Bujju. अब पहेली एंड बुज्जू आ चुके हैं, right. School did a project called dealing with garbage. अब यहाँ पे पहेली और बुज्जू को क्या मिलता है, एक प्रोजेक्ट मिलता है, ठीक है, जिसको क्या बोला गया है, डीलिंग विथ अ गार्बेज, मतलब आप लोग को डील क्या चीज़ से करना है, गार्बेज से करना है। We will learn about some of the things they learn through this project. हम लोग इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि इस प्रोजेक्ट से आखिर हम लोग को क्या सीखने को मिलता है। ओके, सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है 16.1, तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं। सफाई कर्मचारी collect the garbage in trucks. अब जो सफाई कर्मचारी होते हैं, ठीक है, तो वो गार्बेज को कहाँ पे मतलब कलेक्ट कर लेते हैं, ट्रक्स में, and take it to a low lying opening area. और यहाँ मतलब वहाँ पे ले जाते हैं जहाँ पे एकदम ओपनिंग एरिया होगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लैंड फील्ड बोलते हैं। जैसे कि आप लोग फिगर में देख सकते हैं 16.1 और लैंड फील्ड यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है there the part of the garbage that can be reused is separated out from the one that can not be used as such. अब यहाँ पे ये बोल रहा है there the part, मतलब एक पार्ट है गार्बेज का, ठीक है, that can be reused, मतलब रीयूज्ड हो सकता है, तो उसको हम लोग क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। अब जैसे कि कोई भी चीज़ है, ठीक है, मतलब कोई थिंग है या फिर कोई ऑब्जेक्ट है, तो उसका कोई पार्ट है तो उसको हम लोग रीयूज कर सकते हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, उसको हम लोग अलग कर लेते हैं from the one that can not be used, और उससे सेपरेट करते हैं जो कि हमारे यूज में नहीं हो सकता, मतलब उसका हम लोग रीयूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उस पार्ट से हम लोग जो रीयूज हो सकता है उसको हम लोग क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे 10 Thus the garbage has both useful and non useful components. अब क्या एक गार्बेज में कुछ यूजफुल कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं और क्या नॉन यूजफुल कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं। The non useful component is separated out. अब जो नॉन यूजफुल है उसको हम लोग सेपरेट आउट कर लेते हैं। It is then spread over the landfill and then spread over the landfill and then covered with a layer of soil. अब मतलब जो भी नॉन यूजफुल कंपोनेंट्स है तो उसको मतलब स्प्रेड हो जाता है लैंडफिल में, और उसके बाद वो कहाँ पे कवर्ड हो जाता है, लेयर ऑफ सॉइल में वो पूरा कवर्ड हो जाता है, मतलब ज़मीन के अंदर में चला जाता है, राइट। नेक्स्ट है यहाँ पे once the landfill is completely full. अब जब लैंडफिल पूरा मतलब कम्प्लीटली फुल हो जाएगा, it is usually converted into a park और प्ले ग्राउंड, और उसको क्या चीज़ में बदल दिया जाता है, या तो वो पार्क में या फिर प्ले ग्राउंड में। Okay, for the next 20 years और so no building is constructed on it. और मतलब नेक्स्ट 20 ईयर्स के लिए वहाँ पे कोई भी बिल्डिंग्स मतलब कंस्ट्रक्ट नहीं होती है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पे to deal with some of the useful components of garbage, compost making areas are developed near the landfill. What is compost, let us learn about it from the following activity. अब यहाँ पे हम लोग कंपोस्ट के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है, कि कैसे कंपोस्ट होता है, आखिर कंपोस्ट होता क्या है, ठीक है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे from the following activity. So हम लोग यहाँ तक ही रहने देते हैं, ठीक है। एक्टिविटी 1 हम लोग Part-2 में कवर करेंगे। ओके, सो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लोग लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you.